तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं बिग बैश लीग 2022 एंड 23 मैच नंबर 35। अगर हम इस मैच की बात करें तो Hobart Hurricanes versus Melbourne Stars के बीच में खेला जाएगा। जो इससे पहले इन दोनों के बीच में इस सीजन मैच खेला गया था, उस मैच को जो Melbourne Stars की टीम है ना, Hobart Hurricanes को हरा दी थी। मतलब Melbourne Stars ने बहुत ही कम मैच जीते, एक या दो जीते, उसमें से एक मैच होबार्ट से जीता इस सीजन। होबार्ट सोचेगा यार इतना बुरा मैं ही हूं कि मतलब मेलबर्न मेरे से जीत गया। नहीं जी, इस बारी कुछ अलग करते हैं, मैच जीतते हैं। मेलबर्न बोलेगा ना जी हम तुमसे जीते थे फिर से जीतेंगे, कोई कोई मैच तो जीतना होता है, वो भी हार जाए तो हम ना इस मैच को भी जीत करेंगे। आपको पता है दोनों टीमें यहाँ पे जीतने के लिए खेलने वाली है ना, लेकिन जीतेगा तो कोई एक, एक हार जाएगा। तो कौन जीतेगा कौन हारेगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो ये वीडियो आपके लिए। सबसे पहले हम ये जानते हैं जब ये दोनों टीमें इससे पहले आमने सामने टकराई हैं तब कौन सी टीम किस पे पड़ी है भारी। तो अभी तक इनके बीच में 18 मैच खेला गया, जिसमें से Hobart Hurricanes ने 6 मैच जीता, Melbourne Stars ने जीते 12 मैच। यानी जो Melbourne Stars की टीम है ना हमेशा Hobart Hurricanes के ऊपर भारी पड़ती है। जनवरी के महीने में इनके बीच में 8 मैच खेला गया, जिसमें से 2 मैच जीता Hobart Hurricanes ने, 6 मैच जीता Melbourne Stars ने। यानी जो जनवरी का महीना होता है ना, Melbourne Stars की टीम होती है ना Hobart Hurricanes के ऊपर भारी पड़ती है। मंडे के दिन इनके बीच में 6 मैच खेला गया, जिसमें से होबार्ट ने 3 मैच जीता, 3 मैच जीता Melbourne Stars ने। यानी जो मंडे का दिन होता है वो बराबरी का होता है दोनों टीमों के बीच में। लास्ट 5 मुकाबले की बात करें तो Hobart Hurricanes ने 2 मैच जीता, 3 मैच जीता Melbourne Stars. अगर हम यहाँ पे लास्ट 5 मुकाबले की कहानी की बात करें तो यहाँ पर भी जो Melbourne Stars की टीम है ना होबार्ट से आगे नजर आ रही, भले ही से इन्ना सा हो, थोड़ा सा आगे हो, लेकिन आगे तो आगे होता है ना। तो दोस्तों क्या हमेशा की तरह जो Melbourne Stars है Hobart Hurricanes के ऊपर मैदान फतेह करेगा, या फिर Hobart Hurricanes से बोलेगा कि अब ना कहानी पलटने का टाइम आ गया है, मैं बदलने वाला हूं कहानी, मैं जीतूंगा ज्यादा मैचेस। चलो ना ये जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर दो यार चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। सपोर्ट करने के लिए क्या ही करना, कुछ भी तो नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में है। आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डाले। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो मैच है मंडे 9th जनवरी इंडिया टाइम अनुसार 1:45 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। और यहाँ मुकाबला खेला जाएगा Bellerive Oval होबार्ट में। यहाँ के मैदान पर अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 54 चौवन मैच खेले गए, जिसमें से 31 मैच में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड हुआ। 23 मैच में क्या हुआ, टारगेट चेज, यानी यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होते हैं, टारगेट डिफेंड होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 169 एक सौ उनहत्तर रन। टारगेट चेज की बात करें तो 161 161 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 170 177 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 161 से 177 के बीच में स्कोर होगा, आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चीज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना मीडियम स्कोरिंग होते हैं, कभी कभी हाई स्कोरिंग भी हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ना वो ग्रोस है। शुरू में 2-3 ओवर जो तेज गेंदबाज है उनको तो हेल्प करता है, लेकिन उसके बाद जो बॉल होता है ना बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आने लगता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है। हेल्प की बात करें, बताया ना कि शुरू में थोड़ा बहुत तेज गेंदबाजों को हेल्प करता है, नहीं तो बैटिंग के लिए काफी ज्यादा बेहतर है यहाँ का पिच। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 56 मीटर से 82 मीटर की, मतलब एक साइड बड़ी है एक साइड छोटी है, तो बल्लेबाज इस चीज का भी टारगेट करते हैं, इसलिए यहाँ पे जो मैच होता है ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होता है या फिर हाई स्कोरिंग कभी कभी हो जाते हैं। अगर हम आज के मैच के पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 42 से 47 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें 160 से 175 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो Hobart Hurricanes ने 51 इक्यावन मैच खेले, जिसमें से 29 मैच जीता और 22 22 मैच हार गया। मतलब होबार्ट अपने घर में एक मैच जीतता है तो एक मैच हार जाता है। Melbourne Stars ने 7 मैच खेले, 7 में से 4 जीता, 3 मैच हारा। और दोस्तों ये जो 7 मैच Melbourne Stars ने खेले, पता है किससे खेले? Hobart Hurricanes से खेले। यानी जो Melbourne Stars की टीम है ना, Hobart Hurricanes के घर में आती है और इनको मात दे के चली जाती है। मतलब ज़्यादा मैचेस तो Melbourne Stars जीता, होबार्ट 3 जीता और Melbourne Stars 4 जीता। तो अगर हम यहाँ पे देखें Melbourne Stars होबार्ट के घर में होबार्ट के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। तो आज के मैच में क्या होगा, चलो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Hobart Hurricanes की। तो Hobart Hurricanes ने अभी तक 8 मैच खेला, 8 में से 3 मैच जीता, 5 मैच हार गया, इनके 6 पॉइंट्स है। अगर हम आज के मैच में इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो 2 चेंज हो सकते हैं। डी आर की शॉट की वापसी हो सकती है और दूसरे चेंज की बात करें तो पैट्रिक डोली की वापसी हो सकती है जोएल फेरिस की जगह पे। ये 2 चेंज हो सकते हैं Hobart Hurricanes के खेमे में। अगर हम इनकी बात करें ये ज़्यादातर मैचेस हार क्यों नहीं, क्योंकि जो इनकी बल्लेबाजी है ना, लाइनअप देखो तो बहुत अच्छी है, Matthew Wade, D R की short, Ben McDermott, Kyle Jewell, Asif Ali, Tim David. लेकिन इन जो बल्लेबाजी है ना, शुरुआत में एक आध दो बल्लेबाज बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं, जैसे बेन मैकडर्मट, मैथ्यू वेड। बाकी के जो बल्लेबाज है ना अपने नाम के अकॉर्डिंग अभी तक परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें, रेली मेरेडिथ और पैट्रिक डोली को हटा दो, ये दोनों सभी मैचों में बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। बाकी के जो गेंदबाज है, चाहे हम यहाँ पे नाथन एलिस की बात कर ले, फहीम अशरफ की बात कर ले, जोएल फेरिस की बात कर ले, जिनको भी मौके मिलते हैं एक आध मैच में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, एक आध मैच में बढ़िया नहीं कर पाते। इसलिए जो back to back matches Hobart Hurricanes अपने नाम पर नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों Melbourne Stars की बात करें तो इन्होंने भी 8 मैच खेला, जिसमें से 2 जीता, 6 हार गए। इनके 4 पॉइंट्स है। जो इनकी दुर्दशा है वो तो और भी ज्यादा खराब है। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो आई थिंक कोई भी चेंज ना होगा, बिल्कुल सेम Playing11 के साथ उतरेंगे, क्योंकि ना इनके पास ज्यादा ऑप्शन नहीं है। अगर हम यहाँ पे इनके हार की वजह की बात करें तो जो इनकी बल्लेबाजी है भाई साहब ना, जो है क्लार्क को छोड़ दो और मार्कस स्टोनिस को छोड़ दो, शुरुआत में बीबी वेस्टर मतलब एक आधा एक आध मैच में बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे थे, नहीं तो आते हैं फ्लॉप होकर चले जाते हैं। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो नाम तो आपने देखा होगा कि बड़े बड़े हैं, ल्यूक वुड है, ट्रेंट बोल्ट है, एडम जंपा है।
नाथन कुल्टर नाइन है। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो सभी गेंदबाजों का, खास करके एडम जंपा का तो पता नहीं क्या टाइम आ गया है, अच्छी गेंदबाजी कर ही नहीं पा रहे। ट्रेंट बोल्ट को विकेट नहीं मिल रहा है, लुई वुड को विकेट मिलता है तो महंगे साबित होते हैं। नाथन कुल्टर नाइन एक आध मैच में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, एक आध मैच में नहीं कर पाते। भाई साहब जब ऐसी परफॉर्मेंस होगी तो बैक टू बैक मैच तो हारना ही पड़ेगा। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के भी यहाँ पे कंपेरिजन करें तो Hobart Hurricanes ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में दो मैच जीता, चार मैच हारा। मतलब जो इनकी कहानी है ना वो खराब चल रही है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन फिफ्टी सेवन, एक सौ सत्तावन रनों का, जो कि बढ़िया नहीं होता। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.27, ये भी महंगा होता है, तभी तो लास्ट के सिक्स मैच में बस दो जीता, चार हारना पड़ा। Melbourne Stars की बात करें तो लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच हार गए, बस एक मैच जीता। मतलब जो इनकी हालत है ना वो तो और भी ज़्यादा खराब चले, इनको समझ लो जुलाब पकड़ लिया। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 154, एक सौ चौवन रनों का, जो कि खराब होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करते हैं 8.25, ये भी ना काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है। तो भैया इनको जुलाब ही पकड़ेगा, छः में से एक ही जीतेंगे, पाँच हारना पड़ेगा जब ऐसी बल्लेबाजी एंड गेंदबाजी चलेगी। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के ये जो डिफेंड की बात करें, एक दूसरे के सामने कौन चेज करने में बेहतर है, कौन डिफेंड करने में बेहतर है, तो Hobart Hurricanes को सात मैच में चेज करने का मौका मिला Melbourne Stars के सामने, दो में कर लिया, पांच में ना कर पाए। यानी जो होबार्ट की टीम है ना फिसड्डी होती है Melbourne Stars के सामने चेज करने में। Melbourne Stars को ग्यारह मैच में चेज करने का मौका मिला Hobart Hurricanes के सामने, सात में कर लिया, चार में ना कर पाए। यानी जो Melbourne Stars की टीम है ना वो जबरदस्त तरीके से चेज करती है Hobart Hurricanes के सामने। Hobart Hurricanes ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया है मेलबर्न स्टार के सामने वन फिफ्टी फाइव, एक सौ पचपन रन, और Melbourne Stars ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया है Hobart Hurricanes के सामने वन एट्टी एट, एक सौ अट्ठासी रन। वहीं दोस्तों डिफेंड की बात करें तो होबार्ट को ग्यारह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला Melbourne Stars के सामने, चार में कर लिया, सात में ना कर पाए। यानी जो Hobart Hurricanes की कहानी है डिफेंड में ना भी खराब है। और Melbourne Stars को सात मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, पांच में कर लिया, बस दो में ना कर पाए। यानी जो Melbourne Stars की टीम है ना वो मास्टर है Hobart Hurricanes के सामने डिफेंड करने में। Hobart Hurricanes ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया है Melbourne Stars के सामने वन सिक्सटी फोर, एक सौ चौसठ रन, और Melbourne Stars ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Hobart Hurricanes के सामने वन सिक्सटी थ्री, एक सौ तिरसठ रन। तो भाई लोग बिग बैश लीग दो हज़ार बाईस एंड तेईस मैच नंबर थर्टी फाइव की ना हमने सारी एनालिसिस कर ली। अब वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, कौन सी टीम जीत सकती है आज का ये मैच। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ, तो आपको ही सपोर्ट करना पड़ेगा, कोई बाहर से नहीं आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। सपोर्ट करने के लिए क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें तो ये जो मैच है ना वो फिफ्टी फिफ्टी, फिफ्टी Hobart Hurricanes और फिफ्टी Melbourne Stars. लेकिन मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है जो आज का ये मैच है ना Hobart Hurricanes अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से जो ये मैच है ना Hobart Hurricanes अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना वो मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले आपको मेरे टेलीग्राम पे मिलेगी। और जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में है।
अगर आप भी सभी मैचों में फायदे में रहना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है आपको, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कैसे टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.